ये है सुमित जी, देख सकते हैं इनके फेसबुक पे यहाँ पे Monetisation Limited वाला प्रॉब्लम आ गया। ये देखिए monetization limited, you are not longer earning on some of your content because it is not following our content monetization policy. और यहाँ पे देख सकते हैं गो टू पॉलिसी का ऑप्शन आ रहा है, मतलब कि इन्होंने एक फेसबुक बनाया था जिसको इन्होंने प्रोफेशनल मोड में कन्वर्ट किया। ये रेगुलर उस पर वीडियोस डालते हैं, रील्स डालते हैं, लेकिन देख सकते हैं कुछ दिन पहले ही इनके फेसबुक पे Monetisation Limited का प्रॉब्लम आ गया है। तो आज के वीडियो में फुली डिटेल्स में बताने वाले हैं कि ये Monetisation Limited क्या होता है, क्यों आता है और इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। ये इन भाई का प्रॉब्लम है जो कि हमारे दोस्त ही हैं और इन्होंने अपना फेसबुक लेके हमारे पास आया, जो इस तरह का प्रॉब्लम आ गया, इसको ठीक कर दीजिए। तो इसी को आज ठीक करके बताने वाले हैं। तो यदि आपके भी फेसबुक पे यदि कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को एंड तक देखना है। और साथ ही साथ यदि आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि फेसबुक से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस हम अपलोड करते रहते हैं। और ये वीडियो अच्छी लगे, वीडियो से हेल्प मिले तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम अपने फेसबुक प्रोफाइल पे आ चुके हैं। यहाँ पे देखिए इनके इन स्ट्रीम एड में सेटअप का ऑप्शन आ चुका है। ये सेटअप का ऑप्शन आज ही आया है ना आपके फेसबुक पे, ये सेटअप का ऑप्शन जो है इनके फेसबुक पे आज ही आया है। लेकिन देख सकते हैं यहाँ पे स्टार पे और एड ऑन रील से ये पहले ही मोनेटाइज है। लेकिन यहाँ पे हम आपको स्टार वाले ऑप्शन पे क्लिक करके दिखा देते हैं। यहाँ पे देखिए स्टार वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इनमें जो है Monetisation Limited का प्रॉब्लम आ चुका है। उसके बाद एड ऑन रील से भी इनका फेसबुक मोनेटाइज है। यहाँ पे एड ऑन रील्स वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर लेते हैं। देन यहाँ पे भी देख सकते हैं Monetisation Limited का प्रॉब्लम आ चुका है, मतलब स्टार पे भी आया है, एड ऑन रील्स पे भी आया है और इनके इन स्ट्रीम एड में सेटअप का भी ऑप्शन आ चुका है। तो सबसे पहले इनको ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा, उसके बाद ये इन स्ट्रीम एड से सेटअप करेंगे तो एक ही बार में इनका सेटअप जो है कंफर्म हो जाएगा, मतलब कि सेटअप जो है वो रिजेक्ट नहीं होगा, कंफर्म हो जाएगा। लेकिन उससे पहले ये पता करना पड़ेगा जो ये जो Monetisation Limited है ये आया क्यों है, किस तरह के वीडियोज पे ये आता है। और देख सकते हैं इनके एड ऑन रील से ना 1.17 डॉलर अप्रोक्सीमेट अर्निंग हो चुका है, मतलब एड ऑन रील से मोनेटाइज करने के बाद अर्निंग भी हो चुका है। लेकिन मेन प्रॉब्लम यहाँ है लिमिटेड मोनेटाइजेशन वाला, तो इसको आज ठीक करने वाले हैं, प्रॉपरली बताने वाले हैं जो ये किस तरह के वीडियोस पे आता है, कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आपको पता कैसे चलेगा जो इस तरह का प्रॉब्लम आपके फेसबुक पे आया है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फेसबुक प्रोफाइल पे आ जाना है। तो देख सकते हैं हम अपने फेसबुक प्रोफाइल पे आ चुके हैं। देन उसके बाद यहाँ पे सी डैशबोर्ड का ऑप्शन दिख जाएगा, सिंपली सी डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। देन यहाँ पे आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए इनका रीच जो है तीन लाख अंठानवे हजार, मतलब कि लाखों में यहाँ पे रीच है। नेट फॉलोअर 28 डेज में चौदह हजार फॉलोअर यहाँ पे इंक्रीज हुआ है। उसके बाद ऊपर स्क्रॉल करके यहाँ पे आपको मोनेटाइजेशन का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको क्या करना है, मोनेटाइजेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। देन यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा स्टार का ऑप्शन, एड ऑन रील्स का ऑप्शन और इन स्ट्रीम एड का ऑप्शन। उसके बाद आपको क्या करना है, स्टार पे या इन स्ट्रीम एड पे जिस भी चीज से आपका फेसबुक मोनेटाइज रहेगा सिंपली उस पर क्लिक कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे हम स्टार वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। देन यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं Monetisation Limited वाला प्रॉब्लम आ चुका है। उसके बाद हम एड ऑन रील्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। देन यहाँ पे भी देख सकते हैं Monetisation Limited का प्रॉब्लम आ चुका है।
यदि आपका इन स्ट्रीम एड से मोनेटाइज है तो वहां पे भी क्लिक करके चेक कर लेना, वहां भी Monetisation Limited वाला प्रॉब्लम आया होगा। तो सबसे पहले ये प्रॉब्लम आता क्यों है? तो दोस्तों यदि आप किसी वीडियोज पे या फोटोज पे बैकग्राउंड म्यूजिक लगाते हैं ना, वो बैकग्राउंड म्यूजिक के वजह से भी कुछ इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। तो सबसे पहले ये पता कहां से चलेगा, आपको क्या करना है, अपने फेसबुक पे फिर से आ जाना है। यहाँ पे फेसबुक पे आने के बाद ऊपर में आपको यहाँ पे थ्री लाइन का ऑप्शन दिखेगा, सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऊपर स्क्रॉल करिएगा तो एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हेल्प एंड सपोर्ट वाला। सिंपली आपको हेल्प एंड सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं एक ऑप्शन है सपोर्ट इनबॉक्स का, सिंपली आपको सपोर्ट इनबॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, रिपोर्ट अदर्स का और your alerts का। आपको सिंपली your alerts वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं इनके यहाँ पे बहुत सारे वीडियोस इन्होंने पोस्ट किया था जिसपे कॉपीराइट का इशू आ चुका है, मतलब म्यूजिक कॉपीराइट का। बैकग्राउंड में इन्होंने म्यूजिक यूज किया था, उसके बाद शॉर्ट्स रील्स पे उन्होंने म्यूजिक यूज किया था, जिस म्यूजिक पे यहाँ पे देखिए कॉपीराइट का इशू आ चुका है। लेकिन इस कॉपीराइट को तो हमने सॉल्व कर दिया, देख सकते हैं क्लोज का ऑप्शन आ चुका है। लेकिन यदि आप में Monetisation Limited का प्रॉब्लम आया और वहां पे आपने यदि उसको एक्सेप्ट चेंज करके क्लोज नहीं किया होगा तो उसको आपको क्लोज कर लेना है। हो सकता है जब आप उसको क्लोज करिएगा तो उसी समय आपका Monetisation Limited का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, लेकिन उसको क्लोज करने के बाद मतलब रेवेन्यू शेयर करने के बाद भी अगर वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तब आपको क्या करना है, तब आपको वीडियो ही डिलीट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो आपको पता लगाना पड़ेगा जो कौन से वीडियो पे Monetisation Limited वाला प्रॉब्लम आया है, मतलब किस तरह का वीडियो आपने अपलोड किया जिसपे Monetisation Limited का प्रॉब्लम आ चुका है। तो उसके लिए क्या करना है, आपको वहां पे ध्यान रखना है जो आपने किस तरह का वीडियो कब अपलोड किया जिसपे Monetisation Limited का प्रॉब्लम आ सकता है। जैसे कि इनके एक वीडियो पे वो Monetisation Limited का प्रॉब्लम आया है, उसको हम जैसे ही डिलीट करेंगे ना, ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट दो सेकंड के अंदर ही सॉल्व हो जाएगा। तो आपको वीडियो को एंड तक देखना है, वहां आपको बताएंगे जो कौन से वीडियो पे आया है और किस तरह के म्यूजिक पे ये प्रॉब्लम आ जाता है। लेकिन यदि आपको रेवेन्यू शेयर नहीं करने आता है तो यहाँ पे आपको जो वीडियो दिख रहा है इस वीडियो को देख लेना है। ये वीडियो देख के आप हंड्रेड परसेंट रेवेन्यू शेयर करना सीख जाइएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो प्रॉब्लम था उसको तो हमने क्लोज कर दिया है। Then यहाँ पे हम बैक आ जाते हैं। Then back आने के बाद यहाँ पे then profile वाले ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पे देखिए आपको वीडियोस का सेक्शन दिख रहा होगा। यहाँ पे बहुत सारे वीडियोस इन्होंने पोस्ट किया है। ये सभी वीडियो देख सकते हैं, ये इनका खुद का वीडियो है। यहाँ पे देखिए इनका खुद का वीडियो है। उसके बाद रील्स वाला ऑप्शन है, हम सिंपली रील्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। Then reels वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए इन्होंने एक रील्स यहाँ पे अपलोड किया था जिसमें इनका फोटो है और उस पर उन्होंने म्यूजिक यूज कर दिया। वो म्यूजिक हम आपको नहीं सुना सकते, नहीं तो हमारे पे भी कॉपीराइट का इशू आ सकता है। तो इस वाले वीडियो को हम जैसे ही डिलीट करेंगे ना वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, वो हम आपको आगे वीडियो में दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको प्रोफेशनल मोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे हम आपको एक चीज और दिखा देते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं ना, यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन एक देखने को मिल जाएगा मोनेटाइजेशन का, और उसके ठीक नीचे यहाँ पे प्रोफाइल रिकमेंडेशन का ऑप्शन बना है। आपको यहाँ पे क्लिक करके चेक कर लेना है जो आपके फेसबुक पे अनओरिजिनल कंटेंट का भी इशू है।
वो आपको चेक कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए इनके फेसबुक पे एक और प्रॉब्लम है, प्रोफाइल हैज सम वायलेशन। तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम क्या है, इस पे हम वीडियो बना के नेक्स्ट वीडियो में आपको बता देंगे। उसके बाद यहाँ पे ऊपर स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यदि आपका फेसबुक किसी चीज से मोनेटाइज है तो आपको क्या करना है, मोनेटाइजेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यदि मोनेटाइज नहीं है तो प्रोफाइल स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। हम मोनेटाइजेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं इनके फेसबुक पे अनओरिजिनल कंटेंट का भी इशू आया हुआ है। तो हम यहाँ पे अनओरिजिनल कंटेंट वाले इशू पे क्लिक कर लेते हैं। Then देख सकते हैं अनओरिजिनल कंटेंट का इशू आया है। तो यदि कुछ इस तरह का प्रॉब्लम आपके भी फेसबुक पे है तो ये वीडियो देख लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपका अनओरिजिनल कंटेंट का भी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं जो Monetisation Limited वाले प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। तो उसके लिए हमने आपको बताया जो, जो वीडियो आपको वहां पे हमने दिखाया था उस वीडियो को हमें डिलीट करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम रील्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और यहाँ पे ये जो रील्स है इसको हमें डिलीट करना पड़ेगा, तो इसको हम डिलीट कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ पे देखिए आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिखेगा, सिंपली यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ पे डिलीट पोस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके डिलीट फ्रॉम बोथ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको डिलीट कर देते हैं। यहाँ पे दो सेकंड हमें वेट कर लेना है। देख सकते हैं वो जो वीडियो था वो डिलीट हो चुका है। एक बार हम रिफ्रेश कर लेते हैं। Then refresh करने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सी डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर से हमें मोनेटाइजेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके वहां पे चेक कर लेना है जो जो प्रॉब्लम है वो हटा है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अभी भी Monetisation Limited वाला प्रॉब्लम जो है, है ही। दोस्तों इसका मेन रीजन ये है क्योंकि हमें पता ही नहीं है जो किस वीडियो के कारण ये चीज आया है। तो इसका एक ही सोल्यूशन है, या तो आपको क्या करना है यहाँ पे थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके then यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद सपोर्ट इनबॉक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद your alerts वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे जो आपको जितना भी वीडियो देखने को मिला है ना, जिस भी वीडियो पे यहाँ पे कॉपीराइट का इशू आया है उस सभी वीडियो को यहाँ पे डिलीट करना पड़ेगा। इन सभी वीडियो को हम डिलीट करेंगे तभी वहां पे Monetisation Limited का प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो एक तो ये सोल्यूशन है जो आपको यहाँ पे जितना भी वीडियो देखने को मिल रहा है इस सभी वीडियो को डिलीट कर लेना है। लेकिन इसमें से बहुत से वीडियो ऐसा है जिसमें बहुत ज्यादा व्यू चला गया है, तो अगर हम उसको डिलीट करेंगे तो इससे क्या होगा, हमारे फेसबुक प्रोफाइल का रीच कम जाएगा। तो आपको क्या करना है, इस सभी को डिलीट नहीं करना। इसके अलावा भी एक और सोल्यूशन है, तो वो क्या है उसको आपको आगे वीडियो में हम बताएंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक और यहाँ पे कॉपीराइट का इशू आया, तो इसको हम यहाँ पे क्लिक करके और इसका एक्सेप्ट जो है चेंज कर देंगे, मतलब कि रेवेन्यू हम शेयर कर लेंगे। उसके लिए सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं इस पे कॉपीराइट का इशू आया है, तो इसके लिए यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे सिंपली क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पे क्लिक करने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद कंटिन्यू फिर से, then उसके बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली एक्सेप्ट चेंज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको कंटिन्यू कर देना है, फिर एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। दोस्तों इसका जो है एक्सेप्ट हम चेंज कर दिया। यदि आपको एक्सेप्ट चेंज करना नहीं आता है तो आपको यहाँ पे जो वीडियो देखने को मिल रहा है ये वीडियो देख लीजिएगा, इसमें हम पूरा प्रोसेस बताए हैं जो कैसे कॉपीराइट का एक्सेप्ट चेंज किया जाता है, कैसे उसका रिवेन्यू शेयर किया जाता है। तो एक तो ये सोल्यूशन हो गया जो यहाँ पे जितना वीडियो है इस सभी को आपको डिलीट करना पड़ेगा। अगर इस वीडियो को आप डिलीट नहीं करना चाहते हैं तब आपको क्या करना है, तो दोस्तों इसमें जो Monetisation Limited का प्रॉब्लम आया है ना, उसमें हम आपको पढ़ के दिखा देते हैं जो वहां पे एक्चुअली में लिखा क्या है और उसका आपके फेसबुक पेज पे या प्रोफाइल पे इफेक्ट क्या पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम फिर से इस पे आ चुके हैं, हम एड ऑन रील्स वाले या स्टार वाले किसी भी ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। Then यहाँ पे देखिए आपको Monetisation Limited का जो ऑप्शन लिखा हुआ है इसमें लिखा है you are not longer earning on some of your content. Some of your content का मतलब हुआ जिस कंटेंट के वजह से ये Monetisation Limited का प्रॉब्लम आया ना, उस कंटेंट से आपका अर्निंग नहीं होगा। आपने जितना भी वीडियो डाला है उस सभी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जिस कंटेंट के वजह से ये वाला प्रॉब्लम आया है उस कंटेंट पे आपका अर्निंग नहीं होगा। तो इसको डिलीट नहीं करे, रहने दे, रहने देते हैं इसको, क्योंकि जिस पे ये प्रॉब्लम आया है सिर्फ उस कंटेंट से इनका अर्निंग नहीं होगा। अगर वहां पे हम सारे वीडियोस को डिलीट कर देंगे तो हमारे फेसबुक का रीच कम हो जाएगा, तो इसीलिए वहां पे हमको डिलीट नहीं करना है। यदि आप इस प्रॉब्लम से बचना चाहते हैं तो इसका एक ही सोल्यूशन है, आप जब भी वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको याद रखना है जो आपने कौन सा वीडियो अपलोड किया था रिसेंटली और किस वीडियो पे इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है, तो उस वीडियो को डिलीट करके चेक कर लेना। यदि ये प्रॉब्लम हट जाता है तो अच्छी बात है, यदि नहीं हटता है तो कोई दिक्कत नहीं है, रहने देना है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जिस वीडियो की वजह से यह प्रॉब्लम आया होगा उस वीडियो से आपका अर्निंग नहीं होगा। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ भी है you are no longer earning on some of your content. Some of your content मतलब जिस कंटेंट के वजह से ये प्रॉब्लम आया है उस कंटेंट पे आपका अर्निंग नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि it is not our content monetization policy, मतलब कि वो हमारे Content monetization policy को फॉलो नहीं करता है। और यहाँ पे हम गो टू पॉलिसी इशू वाले ऑप्शन पे भी क्लिक करते हैं ना, तो यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है, अनओरिजिनल कंटेंट का इशू आ रहा है। तो हो सकता है आगे चल के जब हमारा अनओरिजिनल कंटेंट का इशू ठीक हो जाएगा तो ये प्रॉब्लम भी ऑटोमेटिक ही ठीक हो जाएगा। तो अभी वहां पे ज्यादा कुछ नहीं करना है, आपको रहने देना है। आप एक दो वीडियो डिलीट करके देख लीजिएगा, यदि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं सॉल्व होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको रहने देना है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं इनका अर्निंग भी यहाँ पे हो ही रहा है, अप्रोक्सीमेट अर्निंग देख सकते हैं 1.93 डॉलर हो चुका है। तो दोस्तों आपको अपने तरीके से देख लेना है, यदि आप चाहे तो जितना भी वीडियो पे कॉपीराइट का इशू आया उस सभी को डिलीट कर सकते हैं, तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यदि आप वीडियो नहीं डिलीट करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको रहने देना है। जब अनओरिजिनल कंटेंट का इशू ठीक होगा तो साथ साथ ये भी ठीक हो सकता है। तो दोस्तों यदि इस वीडियो से आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। ऐसे ही फेसबुक से और रिलेटेड वीडियोज के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा। और दोस्तों इस सभी प्रोसेस में कहीं भी आपको कोई सा भी दिक्कत हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहां पे आप हमें फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का भी लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि फेसबुक से यूट्यूब से रिलेटेड बहुत से इंपॉर्टेंट वीडियोज हम वहां पे डालते रहते हैं और गाइड करते रहते हैं, जो कैसे फेसबुक पे वीडियोज डालना है, कैसे कॉपीराइट से बचना है, कैसे स्ट्राइक से बचना है, किस तरह से अनओरिजिनल कंटेंट के इशू को ठीक करना है, इस सभी के बारे में बताते रहते हैं। तो इसलिए टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।